नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे Lemon Grass के बारे में। Lemon Grass को हम barbed wire grass, silky heads, Cochin grass, Malabar grass, oily head और फीवर ग्रास भी कहते हैं। ये एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और ट्रॉपिकल आइलैंड्स में पाया जाता है। Lemon Grass एक टॉल स्टॉकी प्लांट है। इससे फ्रेश लेमनी फ्रेग्रेंस आती है। ये कॉमन इंग्रेडिएंट है थाई कुकिंग और इंसेक्ट रेपेलेंट्स में। Lemon grass essential oil aromatherapy में भी यूज़ किया जाता है। Lemon Grass जो है ना, ये स्ट्रेस को भी कम करता है और मूड को भी अपलिफ्ट करता है। Lemon Grass insomnia patients जिनको नींद नहीं आती है उनके लिए भी बहुत अच्छा है। ये एक बहुत अच्छा पेन रिलीवर है और तो और इम्यूनिटी बूस्टर है। अगर किसी को इसके सभी बेनिफिट्स उठाने हैं तो बस इसकी चाय पीजिए। Lemon Grass की बहुत सारी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। Lemon Grass tea से ओरल इन्फेक्शंस जैसे कैविटीज़ और टूथ डिके भी ट्रीट हो सकता है। It is very much anti inflammatory और कई मेजर प्रॉब्लम्स जैसे हार्ट डिजीज़ और स्ट्रोक्स में भी हेल्पफुल होता है। ये इतना यूज़फुल है कि कैंसर रिस्क से भी बचाता है। Lemon Grass इम्यून सिस्टम को इस तरह बूस्ट करता है कि आपकी बॉडी कैंसर को भी हरा सकती है। Lemon Grass tea chemotherapy और रेडिएशंस के टाइम भी यूज़फुल होती है। जस्ट आपको ऐसे में किसी भी ऑन्कोलॉजिस्ट से गाइडेंस पहले ले लेनी चाहिए। It promotes healthy digestion. Lemon grass की चाय का सिर्फ एक कप ही आपको किसी भी तरह के डाइजेस्टिव प्रॉब्लम और तो और स्टमक क्रैम्पिंग से भी रिलीफ दे सकता है। ये गैस्ट्रिक अल्सर्स के केस में भी बहुत इफ़ेक्टिव है। Lemon Grass एक बहुत अच्छा डायूरेटिक है which makes you urinate more often, ताकि एक्सेस ऑफ फ्लूइड और सोडियम आपकी बॉडी से निकल जाए। ये कोलेस्ट्रॉल रेगुलेट करने में भी बहुत हेल्पफुल है। जैसे मैंने पहले भी बताया है, It can save us from heart attacks और heart strokes. And yes, the best thing जो पर्सनली मेरी फेवरेट है वो है कि it helps in reducing the weight. इसकी चाय डिटॉक्सिफिकेशन में बहुत अच्छी होती है और वेट लॉस में भी बहुत हेल्पफुल होती है। Lemon grass tea menstrual cramps, bloating और हॉट फ्लैशेस के लिए भी एक नेचुरल रेमेडी है। Lemongrass oil body को कूल रखने में बहुत यूज़फुल होता है। जहाँ इसके इतने बेनिफिट्स हैं, वहीं पर इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं और ये ऑब्ज़र्व किया गया है, जैसे भूख का ज़्यादा लगना, ड्राई माउथ, इंक्रीज यूरिनेशन और इवन टायर्डनेस, हो सकता है थकान भी महसूस हो। कुछ लोग तो Lemon Grass के इतने एलर्जिक होते हैं कि उनको रैशेस या ईचिंग होनी शुरू हो जाती है, वो भी प्लांट को छूने से ही, या फिर ब्रीदिंग में प्रॉब्लम हो जाती है, हार्ट बीट रेज हो जाता है। ऐसे सिम्टम्स आने पर they should seek the medical advices. आपको Lemon Grass चाय नहीं पीनी चाहिए अगर आप प्रेग्नेंट लेडी हैं या आपका हार्ट रेट लो या पोटेशियम लेवल लो है। अदरवाइज़ इससे बढ़िया healthy, safe, all in one remedy rarely ही मिलेगी आपको। जल्दी ही मैं अपने एक वीडियो में बताऊंगी कि Lemon Grass की चाय कैसे बनाई जाती है। तब तक के लिए आप इसके सभी बेनिफिट्स को एंजॉय कीजिए and stay tuned to my channel. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye. Thanks for watching. Do subscribe to my channel and like this video. Thank you.